ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें। समय निकालकर अवश्य सुने। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। नंबर एक, रसोई में तेज़ धार वाले चाकू ही रखने चाहिए, जिससे आप सब्जियाँ जल्दी काट सकें और इससे आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। नंबर दो, अगर आप चाहते हैं कि दही अच्छे से जमे तो दूध को गुनगुना करके जमाएँ और कपड़े से ढक दें। नंबर तीन, पूरी का आटा गूंदते समय उसमें थोड़ी सी चीनी, नमक और अजवाइन, थोड़ा सा तेल ज़रूर डालें, इससे आपकी पूरी खस्ता बनेगी। नंबर चार, सूखी सब्जी बना रहे हैं तो इसमें किचन किंग मसाला ज़रूर डालें, सब्जी में एक बढ़िया टेस्ट आ जाएगा। नंबर पाँच, ग्रेवी की अच्छी रंगत लाने के लिए मसालों के साथ ज़रा सा चुकंदर कसें, बहुत ही अच्छा रंग आ जाएगा। नंबर छः, समोसे का आटा गूंदते समय इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला लेंगे तो समोसे अधिक कुरकुरे बनेंगे। नंबर सात, छेना फाड़ने के बाद उस पानी का प्रयोग आटा गूंदने में करें। आप इससे पराठे या पूड़ी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छे बनेंगे। नंबर आठ, सरसों के साग में नया टेस्ट लाने के लिए लहसुन और अदरक को काट कर डालें और एक टुकड़ा गुड़ का डाल दें। इस तरह से सरसों का साग बनाएंगे तो नया स्वाद आ जाएगा। नंबर नौ, मसालेदार बैगन और आलू बना रहे हैं तो भूनते वक्त दो से तीन बड़े चम्मच भुनी हुई दरदरी मूंगफली ज़रूर डालें, इससे आपके बैगन और आलू का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये वाली ट्रिक आप एक बार ज़रूर फॉलो करके देखें। नंबर दस है, अगर आप पोहा बनाते हैं और रखने के बाद आपका पोहा सूख जाता है तो लंबे समय तक पोहे को नरम रखने के लिए उसमें दो से तीन चम्मच दूध डाल दें। ऐसा करने से आपके पोहे बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे काफ़ी देर तक। नंबर ग्यारह, कभी-कभी थोड़े से पानी में नींबू डालकर किचन साफ़ करने से किचन में कीड़े मकोड़े नहीं आते हैं। ऐसा आप हफ्ते में दो बार कर सकते हैं। नंबर बारह, मटर को ज़्यादा दिन तक ताज़ा रखने के लिए मटर को छीलकर एक बोतल या कंटेनर में भरकर फ्रिज में रख दें। इससे मटर एक महीने से ज़्यादा आराम से चल जाएंगे। नंबर तेरह, अगर मिक्सी के जार से बदबू आ रही है तो उसे दूर करने के लिए फॉयल पेपर लें और उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर दें और मिक्सी जार में डालकर चला दें। तो ऐसा करने से मिक्सी के जो जार की बदबू है वो दूर हो जाएगी। नंबर चौदह है, तंदूरी रोटी बनाने के लिए अगर घर में दही नहीं है तो पनीर के बचे हुए पानी से भी आप आटा गूंद सकते हैं। इससे रोटियां बहुत ही अच्छी बनेंगी। नंबर पंद्रह, जब भी बाज़ार से किचन टॉवल लेकर आएँ उसे अच्छे से साबुन वाले पानी से धोकर सुखा लें ताकि उसके केमिकल्स दूर हो जाएं।
नंबर सोलह, नींबू के बचे हुए छिलकों को धूप में सुखा लें और अलमारी के अंदर जगह जगह रख दें, यानी कि फैला दें, इससे कीड़े भाग जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कौन सी वाली टिप्स आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई है, कौन सी टिप्स आपके लिए सबसे यूज़फुल रही है, तो ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि जब भी अपलोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अपना सपोर्ट इसी तरह से बनाए रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।